चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ नहीं कि विवाद भी शुरू हो गया। अब डीटीसी बस के पीछे लगे इस पोस्टर को देखिए। दिल्ली सरकार के ये पोस्टर कई सवाल खड़े करता है। आचार संहिता लागू होने के बाद भी इस तरह के विज्ञापन लगाने से विपक्ष को सवाल उठाने का मौका मिल सकता है। दूसरा विवाद रमजान के दौरान वोटिंग को लेकर। सबसे कड़ा ऐतराज भी आम आदमी पार्टी ने ही उठाया है। पहले पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह ने विरोध किया और इसके बाद पार्टी के राज्यसभा सांसद ने भी सवाल किया कि आखिर रमजान के दौरान वोटिंग क्यों? आपको आशंका है कि इससे मुसलमानों के वोट कम पड़ेंगे।
ये जानते हैं मुसलमान जो है वो डिसाइजिबल वोट है, वो जिसकी तरफ जाएगा वो इलेक्शन जीतेगा। मुसलमान बीजेपी की तरफ तो जाना नहीं है। तो इनके पास यही एक रास्ता था कि मुसल गर्मी में, क्योंकि रमज़ान गर्मी में आ रहा है और रमज़ान जानबूझ करके रमज़ान में इन्होंने इलेक्शन किया, ना तो कोई कंपेनिंग करेगा। छः तारीख से रमज़ान शुरू है, बारह में जो है दिल्ली का इलेक्शन है, तो जानबूझ करके रमज़ान में लेकर आए हैं ताकि मुसलमान वोट कम करें।
आप अपनी विश्वसनीयता, अपनी छवि, चुनाव आयोग की प्रतिष्ठा सब भाजपा के लिए एक कूड़ेदान में डालने पे लगे हुए हैं। आपने तीन तीन फेजेज का चुनाव रमजान के महीने में कर दिया। एक तरफ तो आप अपील करते हैं ज्यादा से ज्यादा मतदाता भागीदार हों, ज्यादा से ज्यादा मतदाता इस लोकतंत्र में हिस्सा लें, ज्यादा से ज्यादा मतदाता इस चुनाव में भागीदार बने। आपने क्या किया?
अभी तो ये शुरुआत है। दो महीने की ये चुनावी जंग कई मोड़ों से गुजरेंगे।